हेलो गाईज चलिए आज बनाते हैं फ्रेश नार्यल सी बर्फी उसके लिए मैंने कोकोनेट के ब्लैक वाले पार्ट को अच्छे सी पील करा है अब इसके छोटे-छोटे टुक्री कारकर मिक्से जार में टाल दिया है कंटिन्यूसली मिक्सर को ना चले अधरवाइस वह प्यूरी फॉर्म में बन जाएगा तो लेचे तैयार है हमारा फ्रेश कोकोनेट का पाउडर अब इसको एक प्लेट पे निकाल कर अलग रख देंगे चलिए अब बनाते हैं बर्फी के लिए चौशनी चौशनी के लिए मैने एक कपचीनी का इस्तमाल करा रहा है एक कपचीनी की अंदर मैं आदे से जादे कप पानी का इस्तमाल करा है अब इनको अच्छे से मिक्स करने के बाद चीनी को मेल्ट होने तक बखाएंगे अब मैंने इसमें दो टेबल स्पून दूद का इस्तिमाल करा है और दूद मैंने रूम टैपरिचर का ही लिया है दूद डालने से जो चाशने में डर्ट है वो अलग हो जाएगी दूट डालने के बाद एक उबाल आने दे उबाल के साथ डर्ट अलग हो जाएगी और उसको चान कर अलग कर लेंगे अब जो हमने ग्राइन करके जो को करेंट साइड में रखा था उसको इक पैल में ट्रांसफर करके साथ से आट मिनट तक अच्छे से बूर लेंगे भूनते समय ध्यान रखी कि उसको चला ते रहे अदरवाइस नेचे से वह जल साएगा और अब मैंने इसमें एक प्राइब पैकेट आसे किटिड को कोनेट का अस्तमाल करा है अब इसको मैंने 2-3 मिर तक और भूना है और फिर भूने के बाद एक अलग प्रेट में निकाल कर ट्रांसफर कर दिया अब बर्वी को रिच और मिल्की टेस देने के लिए मैंने इसमें 2 कप खोई का इस्तमाल करा है खोई को मैंने 2-3 मिर तक अच्छे से पैन में भून लिया है खोई भून जाने के बाद अब इसको इक अले प्रेट में निकाल देंगे तयार कीगे चाश्णी के अंदर हम भूनावा कुकुनट और खोया मिलाकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे कुच को मैं प्रेट कर सबेंगे कुच का अच्छे से अच्छे सेस्थाइब शूनावा की कर साच्छे से मिलाकर अच्छे कि लिए अखे बाद से अपी से मिले है आचाने कहा है कर आदा भून呢 झाल झाल अब मैंने इसके अंदर 1-4 टेबल इसपूर इलाइची पाउडर डाला है अगर आप चाहें तो आप इसमें ड्राइफ रूट को भी कटिंग करके एड़ कर सकते हैं प्रस्ट नले मुझे नारिल की पर्फे में सिर्फ नारिल का ही टेस्ट अचा लगता है इसलिए मैं इसमें को ड्राइफ रूट्स एड़ नहीं कर रही हूँ सबी को अच्छे से मिक्स करने के बाद इसको एक प्लेट में सैट होने के लिए निकाल लेंगे और फिर स्पैचूला या हाथों की हेल्प से उसको अच्छे से सैट कर देंगे अब मैंने इसको 20 से 30 मिनट के लिए ड्यूफ प्रिजर में सैट होने के लिए रख दिया है ताकि बर्फी कटिंग करके एक अच्छी शेफ में आए आफ्टर 30 मिनट मैंने इसको ड्यूफ प्रिजर से निकालकर अच्छे से कटिंग कर लिया है तुली जी ते यार है हमारी डिलेश्यस कुकुनट बर्फी आप इसे सर्व करिए और इंजाई करिए आप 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 आप